हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं हीरो सीपीएल टी ट्वेंटी में होने वाले आज के पहले मुकाबले की। अब देखो चार ही मुकाबले बचे हैं लीग स्टेज के, चार मुकाबले, उसके बाद सेमीफाइनल हमें देखने को मिलेगा, उसके बाद फाइनल। तो ज़्यादा बड़ा टूर्नामेंट नहीं बचा है, कुछ गिनती के मैचेस ही बचे हैं, अब ज़्यादा बड़ा तो बचा ही नहीं है। और टीकेआर अगर आप देखो, ये दोनों की दोनों टीम वैसे क्वालिफाई कर चुकी है, आठ आठ मुकाबले दोनों टीम्स खेल चुकी हैं और दोनों ही टीम्स क्वालिफाई कर चुकी हैं। टीकेआर नंबर वन पर है, अभी तक एक भी मुकाबला नहीं हारी है। और यहाँ पर सेंट लूसिया ने भी बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है, जूक्स की परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया रही है। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे, कौन सा प्लेयर बढ़िया है कौन सा नहीं, यहाँ पर वेदर रिपोर्ट क्या रहने वाली है, pitch report क्या रहने वाली है, वो सारी की सारी डिटेल अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर वेदर रिपोर्ट की अगर हम बात करें, कोई भी चांस नहीं है रेन के। फाइनली पिछला मुकाबला हमें देखने को नहीं मिला, वो रेन के कारण जो था। देखो पहला मुकाबला जो हुआ था पिछले दिन का, वो यहाँ पर रेन के कारण रद्द हो गया था, पर यहाँ पर आज रेन के कोई भी चांस नहीं है। अब यहाँ पर अगर मैं रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग की बात करूँ, मतलब पहले तो एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की अगर हम बात करें 149 रन जो पिछले पाँच मुकाबले यहाँ पर हुए हैं, प्लस साथ में अगर रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग की आप बात करो, तीन बार जो है चेज करते हुए टीम जीती है, दो बार यहाँ पर हारी है। यहाँ पर टीकेआर की टीम यार देखो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जीत सकती है, पर चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं क्योंकि दोनों ही टीम्स यहाँ पर सेमीफाइनल में तो पहुँच ही गई हैं। अब कोई भी टीम यहाँ पर, अब कोई भी पॉइंट टेबल में कोई भी फेरबदल नहीं हो सकता, क्योंकि पाँचवें छठे नंबर वाली टीम्स की अगर वो दोनों जीत भी जाएं, ऊपर की चार टीमें अगर हार भी जाएं, तब भी कोई भी फेरबदल ऊपर के चार मतलब स्पॉट्स में नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर अब ये मान के चलो कि शायद दोनों ही टीम्स में हमें चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। जो जिन प्लेयर ने बढ़िया परफॉर्म नहीं करा है, शायद वो प्लेयर जैसे ऊपर भेजे जा सकते हैं या नहीं तो उन प्लेयर्स को ज़्यादा मौका दिया जा सकता है, उन प्लेयर्स को ज़्यादा बॉल्स दी मतलब बॉलर्स को जैसे ज़्यादा बॉलिंग दी जा सकती है, बैट्समैन को जैसे ज़्यादा थोड़ा टाइम ज़्यादा दिया जा सकता है, तो उसमें अब कोई भी दिक्कत नहीं है। टीकेआर और सेंट लूसिया जूक्स में टीकेआर तो देखो भैया सेमीफाइनल में पहला स्पॉट लेकर भी बैठी हुई है, तो वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ टीकेआर का पिछला मुकाबला और यहाँ पर सेंट जूक्स के पिछले मुकाबले हम दो दो देख लेंगे। यहाँ पर सेंट जूक्स पिछला मुकाबला देखो भैया हार कर आ रहे हैं अपना, गोवाना वॉरियर के खिलाफ इनका मैच आ रहा है, पर यहाँ पर सेंट जूक्स के प्लेयर्स की परफॉर्मेंस बढ़िया रहती है, अभी तक जो मैंने देखा है परफॉर्मेंस बढ़िया है, बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे सकते हैं। सेंट जूक्स की अगर आप यहाँ पर बात करो, आर कॉर्नवल पिछले मुकाबले में इक्कीस रन मार कर गया। यहाँ पर आप देखो भैया सिनेरियो आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि जैसे अल बुचर खेला यहाँ पर, तो ये कुछ ऐसे प्लेयर जो आपको यहाँ पर आज भी इनको मौका मिलते हुए दिख सकता है। ऐसे के हॉज हमारे पास हैं तेरह रन, फिर उसके बाद नजीबुल्ला हमारे पास है उन्नीस रन, इसने हमारे मोहम्मद नबी तेरह रन, फिर उसके बाद जे ग्लेन तेईस रन और यहाँ पर एस कुगलेजिन ने तेरह रन मारे हैं। यहाँ पर अगर आप देखो इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट, तो बॉलिंग डिपार्टमेंट की बढ़िया नहीं रही, इसीलिए जो है डिफेंड नहीं कर पाए रन। यहाँ पर आप देखो भैया सेंट कुगलेजिन ने दस एक विकेट चटकाई, उसके बाद यहाँ पर मोहम्मद नबी ने एक विकेट चटकाई। नबी तो बहुत एक बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। ग्लेन ने अगर आप देखो तो भैया एक विकेट ग्लेन ने भी चटकाई है। अब यहाँ पर आप देखो हमारे पास जो प्लेयर्स आपको देखने हैं वो मेन दिक्कत, मेन बात है, और उसके बाद जो सिनेरियो आपको देखना है वो देखना है। यहाँ पर आप देखो ओपनर नहीं चले, मिडल ऑर्डर भी इतना नहीं चला, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रही। तो यहाँ पर सेकंड इनिंग में अगर मैं देखूँ टी के आर की, अगर मैं इनिंग देखूँ टी के आर के वैसे सारे के सारे प्लेयर ही बढ़िया हैं यार, कोई भी मार के चला जाता है, वैसा वाला हिसाब हो रहा है टी के आर के साथ। तो यहाँ पर आप देखो पिछले मैच में लैंडन सिमल्स 96 रन और नीचे ज़्यादा कुछ करा ही नहीं। यहाँ पर आप देखो मनरो रिटायर्ड हर्ट हुए थे, उंगली में लग गई थी इनके, पर शायद लगता है कि भैया आज खेल जाएगा, अगर नहीं खेलता तो इसे नहीं रखेंगे, नहीं तो खेलता तो भैया मैं तो रखूँगा, क्योंकि देखो आज इसे पक्का चांस मिलने वाला कॉलिन मनरो को, और हो सकता है आज ये बढ़िया परफॉर्म करके चला जाए। ब्रावो हमारे पास है, छत्तीस रन इसने बनाए हैं। उसके बाद टिम साइफर एक ऐसा प्लेयर जिसे आज मौका दिया जा सकता है, ग्रैंड लीग में आप इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। इसके बाद अगर यहाँ पर मैं बात करूँ सिकंदर रज़ा हमारे पास हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो हमारे पास बॉलिंग डिपार्टमेंट अगर हम देखें, इवन लुइस ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रहा था, मतलब मैं आपको वो दिखा रहा हूँ कि भैया नीचे वाले प्लेयर्स नहीं चल रहे हैं, सेकंड इनिंग में ओपनर्स चल रहे हैं, ओपनर बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखो इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट, सिकंदर रज़ा तीन ओवर करवाए, तीन विकेट चटकाई, और अगर ऐसा ही कुछ सिनेरियो बनता है कि यही सेम टीम लेकर आते हैं तो यही आपको बॉलिंग प्लेयर्स करते हुए दिखेंगे, और फिर यही प्लेयर्स हमें लेने पड़ेंगे। जैसे हमारे पास सुनील नारायण पिछले मुकाबले में नहीं खेला था, हो सकता है इस मुकाबले में भी ना खेले। ए हुसैन हमारे पास एक विकेट इसने चटकाई, के पैरी एक विकेट, फिर उसके बाद प्रवीण तांबे ने एक विकेट चटकाई, प्रवीण तांबे ने पिछले मुकाबले में एक मेडन भी करवाया। ब्रावो अगर आप देखो तो भैया एक विकेट इसने चटकाई और सिकंदर रजा ने तीन विकेट चटकाई। Bowling department plus batting department दोनों ही बहुत बढ़िया रही हैं इनकी। उसके बाद यहाँ पर आप देखो भैया हमारे पास टी के आर की एक परफॉर्मेंस देख ली हमने, यहाँ पर जूक्स की एक परफॉर्मेंस देख ली, अब टी के आर की दूसरी परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। उसके बाद जूक्स आप अपना सेकंड लास्ट मुकाबला जीत कर आए हैं, टी के आर तो अपने सारे के सारे मुकाबले जीत कर आए हैं। टी के आर अगर आप देखो भैया डिफेंड कर लिए ना 184 रन इनसे डिफेंड करवा लो चाहे इनसे चेस करवा लो, दोनों काम बहुत बढ़िया तरीके से कर रही है अभी के लिए टीम। यहाँ पर आप देखो भैया ओपनर चले सब चले यार इनके तो ये सारे के सारे प्लेयर आपको पता ही है कितने बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर मैं और वैसे भी अब इनके बारे में और क्या ही बताना, अब देखो टूर्नामेंट खत्म होने को आ गया, अब भी अगर मैं बताऊँ कि ये प्लेयर बढ़िया है ये तो वो आपको पता होना चाहिए अगर आप खेल रहे हो, सी पी एल स्टार्टिंग से कवर कर रहे हो। मैं कर रहा हूँ स्टार्टिंग से कवर, मुझे पता है कौन सा प्लेयर बढ़िया है कौन सा नहीं, वही मैं आपको बताता हूँ कि हाँ भैया ये प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग में, ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में बढ़िया रह सकता है। यहाँ पर अब देखो भैया ए हुसैन आपके पास है एक विकेट इसने चटकाई, उसके बाद के पैरी ने एक विकेट चटकाई, उसके बाद यहाँ पर सुनील नारायण।
चार ओवर में एक विकेट इसने झटकाई। मुझे नहीं लगता सुनील नारायण आज खेलेगा। फिर उसके बाद फवाद अहमद आपके पास है, दो विकेट इसने झटकाई। डी ब्रावो आपके पास है, डेन ब्रावो ने एक विकेट चटकाई। सिकंदर रजा आपको यहाँ पर ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करके दे सकता है अगर वो खेलता है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जूक्स की, तो जूक्स अगर आप देखो भैया इनमें भी चेंजेस देखने को मिलेंगे, इस टीम में पक्का चेंज देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर आप देखो भैया जूक्स ने यहाँ पर ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं करा था। आर कॉर्नावेल छः रन, फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखो तो भैया बुचर ने अट्ठारह रन, चेज ने चौदह और उसके बाद नजीबुल्ला ने बाईस और उसके बाद नीचे और कोई प्लेयर था ही नहीं जो डबल फिगर में गया हो। और इनमें मेन दिक्कत ये है कि 92 रन बनाए और वो भी डिफेंड कर लिए। तो यहाँ पर आप देखो भैया इनकी परफॉर्मेंस बॉलिंग की कितनी बढ़िया रही थी। जे ग्लैन दो विकेट इस मुकाबले में इसने चटकाई थी, कैसिक विलियमसन ने दो विकेट चटकाई, जहीर खान ने एक विकेट, मोहम्मद नबी ने एक विकेट चटकाई, रोस्टन चेज ने एक विकेट चटकाई। तो ये परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रही पूरी की पूरी बॉलिंग डिपार्टमेंट की। यहाँ पर आप दोनों टीम्स के दो दो पिछले मुकाबले देख चुके हो, रिसेंट रिसेंट के कौन से प्लेयर बढ़िया परफॉर्म करके गए हैं, कौन से नहीं, रिसेंट के कौन सी टीम ना बढ़िया परफॉर्म करा है, कौन सी नहीं है। तो अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। टीम की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाई ने अब तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अब तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, हमारे पास फ्लेचर हैं, स्मॉल लीग में बहुत बढ़िया player, Tim Seifert grand league में बहुत बढ़िया प्लेयर, ए बुचर अगर खेलता है, जैसे पिछले मुकाबले में ए बुचर और ए जांगू दोनों खेले थे, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में नहीं। और यहाँ पर मुझे लगता है भैया दोबारा ट्राई होने वाले हैं दोनों के दोनों प्लेयर, क्योंकि अब देखो फाइनल के कुछ मैचेस बचे हुए हैं, मतलब लीग स्टेजेस के कुछ दो दो मुकाबले दोनों टीम के बचे हुए हैं। दोनों टीम जो मैं मुझे लगता है चेंज जैसे पिछली टीम में हमें देखने को मिला वैसे ही इसमें इस बार भी देखने को मिलेगा। बैटिंग डिपार्टमेंट की अगर मैं बात करूँ, लैंडन सिमल्स, कॉलिन मनरो अगर खेल जाता है पर कम चांसेस हैं, क्योंकि जो जैसे पीछे उसको इंजरी हुई बीच मैच में छोड़कर गया तो, और अगर रिकवर कर गया होगा तो शायद आ सकता है, पर थोड़े से कम चांसेस मान के चलो। उसके बाद डेरन ब्रावो आपके पास है, नजीबुल्ला जदरान आपके पास है, जे ग्लेन पिछले कुछ मुकाबलों में बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, विकेट भी चटका रहा है, रन भी दे रहा है, फिर उसके बाद रन भी मतलब बना रहा है। फिर उसके बाद एम दयाल आपके पास अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग में ट्राई करेंगे। डेरन सैमी एक ऐसा प्लेयर है ना, इसके ऊपर बहुत बात हुई है, बहुत बात, मतलब जो वर्ल्ड कप भी इसने खेला था उसमें भी अपने आप को कभी भी इसने ऊपर प्रमोट नहीं करा, अपनी टीम में भी इसने कभी अपने आप को ऊपर प्रमोट नहीं करा, सिर्फ कैप्टेंसी के लिए टीम में खेल रहा है, सिर्फ और सिर्फ कैप्टेंसी के लिए, और कुछ भी नहीं है भैया। कैप्टेंसी करता है, बैटिंग आती है तो इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाता है। और यहाँ पर आप देखो टीम सेमीफाइनल में पहुंची है, पर आपको कोई भी एक ऐसी पारी इसकी याद नहीं आएगी कि अच्छा जिसने मैच जितवा दिया हो, जिसमें इसने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा हो। तो यहाँ पर वन इन द हंड्रेड ऐसा कुछ होता है कि भैया सौ मैच में एक ऐसा मैच कि जिसमें डैरन सैमी चल जाए, वैसे कि वो बहुत बड़ी Prediction है, पर वही वाली बात है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहो कर सकते हो।
उसके बाद अगर मैं बात करूँ मोहम्मद नबी, सुनील नारायण, सुनील नगर खेल जाता है, कम चांसेस हैं थोड़े से, मैं पिछले मुकाबलों में नहीं खेला, जैसे इसे रेस्ट दिया गया तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि ये मुकाबला नहीं खेलेगा, अगला खेलेगा, उसके बाद उससे अगला वाला जो सेमीफाइनल होने वाला है वो खेलेगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ रोस्टन चेज आपके पास है, रोस्टन चेज आपको बढ़िया परफॉर्म करके दे देगा। कैरन पोलार्ड अगर खेलता तो इसे आप ज़रूर अपनी टीम में ट्राई करना। उसके बाद डेन ब्रावो आपके पास है, स्लोअर बॉलर बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। और सीधी सी बात है, सुनील नारायण नहीं खेलेगा ना तो भैया मैं लेकर जाने वाला हूँ सिकंदर रजा को। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, हमारे पास ऑलराउंडिंग सेक्शन की बात कर ली हमने। अब यहाँ पर अगर आप देखो भैया स्कूगलेजिन, के पेरी, कैसिक विलियमसन एक बढ़िया ऑप्शन है। ए हुसैन अगर आप ट्राई करना चाहो स्मॉल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो भैया हमारे पास जो है एफ अहमद है, F Ahmed grand league choice, Praveen Tambe grand league choice. उसके बाद यहाँ पर जे सीलियस मैंने ट्राई करें, अगर खेलता है तो बढ़िया, नहीं खेलता तो फिर हमें टीम चेंज करनी पड़ेगी। आपको अपडेटेड टीम Telegram पर मिल जाएगी। ए खान हमारे पास है, ए खान आप ट्राई कर सकते हो अगर ये खेलता। देखो भैया खेलने वाले तो देखो सारे के सारे प्लेयर खेल रखे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई एक प्लेयर जिसके जीरो क्रेडिट हो जो अभी तक ना खेला हो। अब टीम ने सारे के सारे ट्राई कर लिए हैं। अब देखते हैं playing 11 क्या आती है, अपडेटेड playing 11, क्योंकि एक चीज़ तो पक्की है कि playing 11 में कुछ हेर बदल तो हो गई, तो वो हमें देख के चलना है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कप्तान वाइस कप्तान पहली टीम की, तो अगर सारे के प्लेयर सारे के सारे प्लेयर खेलते हैं ना ये, तो ये मेरे लिए जो है स्मॉल लीग की टीम है, हेड टू हेड की है, थोड़ी सी रिस्की है। ए फ्लेचर, लैंडन सिमल्स, फिर उसके बाद यहाँ पर Darren Bravo, Colin Munro, captain जो है Mohammad Nabi, Roston Chase, Dwayne Bravo, फिर उसके बाद वाइस कप्तान सुनील नारायण, एस कुगलेजिन, के पेरी, जे सीलियस। पूरी की पूरी टीम हमारी बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई दिखेगी small league head to head में। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, लैंडन सिमल्स एज कैप्टन रखे हुए हैं, वाइस कप्तान यहाँ पर जो है हमारे पास मोहम्मद नबी हैं, मनरो रखे हैं, फिर उसके बाद ब्रावो रखे हैं, जदरान रखे हैं, फ्लेचर हैं, रोस्टन चेज हैं, डेन ब्रावो हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो एस कुगलेजिन है, हुसैन और के पेरी, पूरी की पूरी टीम हमारे लिए स्मॉल ग्रैंड लीग फेवरेबल है। अगर आप चाहो तो हेड टू हेड में भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, हेड टू हेड भी बढ़िया परफॉर्म करके दे सकती है। नारायण नहीं रखा है क्योंकि शायद नारायण नहीं खेलेगा। तीसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, हमारे पास रोस्टन चेज है, एज अ कैप्टन रखा हुआ है रोस्टन चेज, फिर उसके बाद Colin Munro as a vice कप्तान। ग्रैंड लीग की टीम है, अगर कॉलिन मनरो खेल जाता है तो। फिर उसका टीम साइफर, फिर उसके बाद जदरान, एल सिमंस, फिर उसके बाद Darren Bravo, Mohammad Nabi, Kieron Pollard, फिर उसके बाद एक्स कुगलेजन, फिर उसके बाद यहाँ पर कैरन कैरन कह रहा हूँ कैसरिक विलियमसन हमारे पास है। उसके बाद हमारे पास के पेरी हैं। पूरी की पूरी टीम हमारे लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल है। अभी तक एक स्मॉल लीग की टीम, एक स्मॉल ग्रैंड लीग की टीम, एक ग्रैंड लीग की टीम आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ। अब हम देख लेते हैं अपनी चौथी टीम। चौथी टीम अगर आप देखो प्योरली ग्रैंड लीग है ये भी। यहाँ पर आर कॉर्नवाल एज अ कैप्टन रखे हुए हैं, Darren Bravo as a vice कप्तान है, फ्लेचर हैं, जदरान रखे हैं, जे ग्लेन हैं, फिर उसके बाद लैंडन सिमल्स हैं, रोस्टन चेज हैं, डैरन ब्रावो हैं, डेरन नहीं डेन ब्रावो हैं, फिर उसके बाद एस कुगलेजिन है, कैसरिक विलियमसन है, और उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो के पेरी हैं। ग्रैंड लीग की टीम है, ग्रैंड लीग फेवरेबल है।
दो ग्रैंड लीग की टीम आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ। तीसरी ग्रैंड लीग की टीम की अगर मैं बात करूँ, कप्तान जो है यहाँ पर डैरन ब्रावो है, वाइस कप्तान कैरन पोलार्ड हैं, फिर उसका टीम साइफर है, जदरान है, फिर उसका जे ग्लेन है, फिर उसके बाद एल सिमंस है, आर कॉर्नवेल हैं, डेन ब्रावो है, फिर उसके बाद एस कुगलजिन है, फिर उसके बाद ए हुसैन है, के पेरी है। पूरी की पूरी टीम हमारे लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल है। तीन ग्रैंड लीग की टीम, एक स्मॉल लीग की टीम, एक स्मॉल ग्रैंड लीग की टीम आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ। अपडेटेड टीम आपको Telegram पर मिल जाएगी, Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।